Hello everyone, welcome to PHARMAROCKS YouTube channel. PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशन चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे Entero Quinol tablet के बारे में। तो हम सीखेंगे ये टैबलेट के बेसिक यूज़ के बारे में, जानेंगे उसका dose, side effect, warning and contraindications के डिटेल स्टडी करेंगे और सीखेंगे Entero Quinol मेडिसिन कौन से बीमारी में यूज़ की जाती है और साथ ही उसके सावधानियां क्या होती है, प्रिकॉशंस क्या होते हैं, वार्निंग्स क्या होती है, डिटेल में स्टडी करते हैं। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PHARMAROCKS. Thank you for being PHARMAROCKS family. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, सीखे बीमारियों के बारे में, उनके उपचार के बारे में, फिर वो बीमारी में कौन सी दवा आप यूज़ करते हैं, उनके dose क्या होते हैं, फिर उनके साइड इफेक्ट, वार्निंग, कॉन्ट्राइंडिकेशंस एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो अगर आपके पास Android फ़ोन है तो Android ऐप डाउनलोड करें, iPhone यूज़र है तो ऐप स्टोर से लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी और वहाँ पे आप ये कोर्स एक्सेस कर पाएंगे। या फिर ये कोर्स को ज्वाइन करने के लिए हमें 9016312020 नंबर पे व्हाट्सएप करें। हमारे सेकंड चैनल को सब्सक्राइब करें जिसका नाम है Hollywood to Hindi explain, link description box में मिल जाएगी। तो अब समझिए Entero Quinol Tablets के बारे में। तो ये ऐसे क्लास के मेडिकेशन है कि जिसको हम एंटी एमीबिक ड्रग्स कहते हैं और ये जो अलग अलग एमेबिक इन्फेक्शंस होते हैं उसको ट्रीट करने के लिए ये मेडिकेशन जो है वो यूज़ की जाती है। तो Entero Quinol जो है वो उसका ब्रांड नेम है और सॉल्ट कंपोजिशन की हम बात करें तो वो है Quiniodochlor, उसके अंदर मेन सॉल्ट है कि जिसकी स्ट्रेंथ रहती है 250 मिलीग्राम। और ये टैबलेट के मैन्युफैक्चर की हम बात करें तो वो है East India pharmaceutical works limited. तो अब जानते हैं Quiniodochlor के बारे में। तो ये क्या है कि एक एट हाइड्रोक्सी क्विनोलेन्स क्लास की एक मेडिकेशन है कि जिसको एंटी एमीबिक ड्रग कहा जाता है या फिर ल्यूमिनल एमेबिसाइड कहा जाता है। मतलब कि जो एमेबिक इन्फेक्शंस होते हैं उसको ये ट्रीट करता है और ये मेडिकेशंस खासकर जब आप ओरली लेते हैं तो ये एमेबिक इन्फेक्शंस को ट्रीट करता है। साथों साथ इसकी इफ़ेक्टिवनेस हम देखें तो जो ट्राइकोमोनास होते हैं, फिर जियार्डिया होता है, फिर एंटामोइबा होता है, तो इनके जैसे अलग अलग जो एमेबिक इन्फेक्शंस होते हैं इनके कारण तो उसको ये मेडिसिन ट्रीट करती है। साथ ही साथ जो अलग अलग फूक जैसे कि और डर्मेटोफाइट्स होती है, कैंडिडा या फिर कुछ बैक्टीरियाज के सामने भी Quiniodochlor की इफेक्टिवनेस आपको देखने को मिलती है। तो अब समझते हैं उसके बेसिक यूज़ के बारे में। तो जो इंटेस्टाइन्स के अंदर स्पेशली जो वॉर्म इन्फेक्शंस होते हैं उसको ये मेडिकेशन जो है वो ट्रीट करता है। कि यहाँ पे आप देखो कि आपके इंटेस्टाइन्स के अंदर इस तरह से वॉर्म्स के कारण जो इन्फेक्शंस होते हैं उसके कारण बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस होते हैं कि आपका एब्डोमिनल पेन होता है और डायरिया जैसा हो जाता है, डिसेंट्री जैसी कंडीशन हो जाती है, तो उसको ठीक करता है ये Entero Quinol tablet. फिर जो इंटेस्टाइनल एमेबाइड की जो कंडीशंस कही जाती है कि जो एमेबिक इन्फेक्शंस के कारण आपके इंटेस्टाइन के अंदर जो कॉम्प्लिकेशंस होते हैं, जैसे कि ट्रैवलर्स डायरिया हो जाना, एमेबिक डिसेंट्री मतलब कि जो पेट में मरोड़ होती है और जो स्टूल होता है उसके साथ म्यूकस आना या फिर ब्लड आना और काफ़ी पेन होना, नोजिया वोमिटिंग जैसी कंडीशन होती है, तो वो सभी को ये मेडिकेशन ट्रीट करती है। फिर एमीबायोसिस के कारण होने वाले जो लूज मोशंस होते हैं उसमें भी ये मेडिकेशंस काफ़ी इफेक्टिव साबित होता है। फिर आपको डायरिया मतलब कि दस्त हुए और उसका रीज़न भी एमेबिक इन्फेक्शन है, तो उसको भी ये मेडिकेशन ठीक करता है। और जो इंटेस्टाइन के अंदर इन्फेक्शंस होते हैं स्पेशली अमीबा के कारण कि जो एक पैरासाइट्स होते हैं वॉर्म्स के कारण जब इंटेस्टाइन में इन्फेक्शन होते हैं, सभी को ट्रीट करता है ये एंटेरोक्विनॉल टैबलेट। अब जानते हैं उसके dose के बारे में। तो पेशेंट जो है वो एक या दो टैबलेट खाते हैं दिन में तीन बार, और ये स्पेशली एडल्ट के लिए यूज़ की जाती है, बच्चों के लिए यूज़ नहीं किया जाता। तो समझो कि ये टैबलेट है, तो समझो कि डे वन है इन्फेक्शन का, तो डे वन को आप ये टैबलेट एक सुबह खाते हैं, एक दोपहर को खाते हैं और एक रात को खाते हैं। तो इस तरह से एक या दो टैबलेट या फिर तीन टैबलेट जो है वो आप दिन में खा सकते हैं। उसी तरह से सेकंड ये तीन टैबलेट्स आप सेकंड डे पे खा सकते हैं, फिर थर्ड डे, फोर्थ डे, इसी तरह से मैक्सिमम जो है वो पेशेंट फोर्टी डेज तक लेता है। और अगर इन्फेक्शन आपका ठीक हो जाता है तो फिर आगे उसको लेने की ज़रूरत नहीं रहती। आइडियल dose की हम बात करें तो 250 से लेकर 500 मिलीग्राम आप दिन में तीन बार ले सकते हैं। कि समझो कि आप मिनिमम dose में यूज़ करते हैं तो 250 मिलीग्राम दिन में तीन बार, मतलब कि मैक्सिमम 750 mg जितना मेडिकेशन आप लेंगे अगर 250 mg के तौर से आप लेते हैं। और समझो कि 500 mg आप लेते हैं दिन में तीन बार, तो उस वक्त आप 1500 मिलीग्राम मतलब कि 1.5 ग्राम जितना मेडिकेशन जो है वो दिन में लेंगे। बट 1.5 ग्राम से ज़्यादा मेडिकेशन आप दिन में कभी भी ना लें, मैक्सिमम आपको इतना ही लेना है। अगर उससे ज़्यादा लेंगे तो आपको काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस और साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं। और बच्चों के लिए ये मेडिकेशन को यूज़ ना करें, ये खास आपको सावधानी रखनी है। तो यहाँ पे उसके लेबल की हम स्टडी करें तो लेबल में आपको यहाँ पे लिखा हुआ देखने को मिलेगा कि ये एक शेड्यूल एच ड्रग है, प्रिस्क्रिप्शन के साथ ही उसको बेची जाती है जब आप रिटेल में उसको बेचते हैं। फिर एंटेरोक्विनॉल जो है वो उसका ब्रांड नेम आप यहाँ पे देख सकते हैं, इवन हिंदी में भी वहाँ पे लिखा है एंटेरोक्विनॉल। फिर मेड इन इंडिया लिखा है और कंपनी का नाम लिखा है कि East India pharmaceutical works limited के जिसके रजिस्टर्ड ऑफिस जो है वो कोलकाता के अंदर है, यहाँ पे लिखा हुआ है। और ये मेडिकेशन जो है वो प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशंस की कैटेगरी में आता है। तो अब उसके वर्किंग के बारे में समझे कि कैसे ये एंटेरोक्विनॉल काम करता है। तो ये क्या करता है, जो इन्फेक्शन करने वाले एंटामोइबा है या फिर आपके वॉर्म्स है या फिर जियार्डिया है, ट्राइकोमोनास है, उनकी ग्रोथ जो है वो कम कर देता है, उनको किल कर देता है कि जिससे आपका इन्फेक्शन जो है वो ठीक हो जाता है। और जब भी आप उसका प्रिस्क्राइब किया हुआ dose लेते हैं प्रॉपर, तो वो लेने के बाद आपका इन्फेक्शन जो है वो धीरे धीरे कम हो जाता है और आपको आपकी बीमारी में से राहत मिलती है। तो उसकी मैकेनिज्म के बारे में हम समझे तो ये कैसे काम करता है। तो जो ट्रोपोजोइड्स होते हैं या फिर जो पैरासाइट्स होते हैं, तो उनका जो ग्रोथ साइकिल होता है उनके ऊपर सबसे ज़्यादा ये असर करता है कि जो ट्रोफोजोइड्स जो डेवलप होते हैं उनको ये डायरेक्टली किल कर देता है कि जिससे आगे जाके वो सिस्ट फॉर्मेशन ना कर पाए, कि समझे कि ट्रोफोजोइड्स ही कम्प्लीटली डिस्ट्रॉय हो जाते हैं तो आगे जाके सिस्ट फॉर्मेशन नहीं होगा और सिस्ट नहीं बनेगा तो आगे उनकी मल्टीप्लिकेशन जो है वो नहीं होगी और जिससे आपका जो इन्फेक्शन जो है वो ठीक हो जाता है। मतलब कि सिंपली जो कॉपीज़ बनाते हैं कि जो ट्रोफोजोइड्स क्या करते हैं कि अपनी मल्टीपल कॉपीज़ बनाते हैं, मतलब कि उनका रेप्लिकेशन करते हैं, फिर उनका डेवलपमेंट होता है और जितने वो डेवलप होते रहते हैं इतना आपका इन्फेक्शन सीवियर होता रहता है। तो आपकी ये जो मेडिकेशन है एंटेरोक्विनॉल डायरेक्टली ये ट्रोफोजोइड्स के ऊपर ही असर करता है कि जिससे आगे मल्टीप्लिकेशन जो है वो नहीं हो पाता ये एमेबिक इन्फेक्शन का, और जिसके कारण आपका इन्फेक्शन ठीक हो जाता है। अब ये मेडिकेशंस के साइड इफ़ेक्ट्स की हम बात करें तो आपका लीवर फंक्शन टेस्ट जो है वो एबनॉर्मल आ सकता है कि अगर आप उसको लंबे समय तक यूज़ करते हैं तो ये खास ध्यान रखें कि ये मेडिकेशन समझो कि आपने लंबे समय तक मतलब कि फोर्टीन डेज़ तक खासकर उसको यूज़ करना होता है, बट आपने समझो कि पच्चीस दिन तक ली, तीस दिन तक ली कि आपका इन्फेक्शन ठीक नहीं हो रहा, तो खास आपका लीवर फंक्शन टेस्ट ज़रूर से कराए। फिर सेकंड, आपको सिर दर्द हो सकता है, एब्डोमिनल पेन हो सकती है ये मेडिकेशन लेने के बाद। फिर आपका जो स्टूल है उसका जो कलर है वो ग्रीन कलर का हो सकता है, तो उससे कुछ आप टेंशन ना लें बिकॉज़ ये एक साइड इफ़ेक्ट है एंटेरोक्विनॉल की कि अगर आपने एंटेरोक्विनॉल ली है तो आपका स्टूल का जो कलर है वो ऐसा ग्रीनिश हो सकता है। फिर आपको नोजिया हो सकता है, मतलब कि जी घबराना, फिर उल्टी भी हो सकती है, और फीवर मतलब कि बुखार आ सकता है और साथ में आपको ठंड लगेगी। मतलब कि अगर ये मेडिकेशन आप खाते तो उसके कुछ समय के बाद आपको जो है वो फीवर होगा और साथ में आपको काफ़ी ठंड लगेगी, तो ये भी एक ये मेडिकेशन के साइड इफ़ेक्ट है। फिर आपको और हेयर लॉस जैसे कॉम्प्लिकेशन हो सकते हैं अगर आप लंबे समय तक एंटेरोक्विनॉल को यूज़ करते हैं। और कुछ लोगों को वर्टिगो मतलब कि चक्कर आते हैं, ऐसे मतलब कि स्पिनिंग जैसा होना, सिर दर्द, पेट में दर्द होना, तो ऐसे कुछ साइड इफ़ेक्ट्स करती है ये एंटेरोक्विनॉल। अब बात करें उसके वार्निंग्स की, तो वार्निंग्स के बारे में आप अच्छे से समझ लो कि सबसे पहली वार्निंग ये है कि आप बच्चों में उसको कभी भी यूज़ ना करें। सेकंड है कि चौदह दिन से ज़्यादा आपको यूज़ नहीं करने के, don't use more than fourteen days, maximum चौदह दिन तक ही ये मेडिकेशन यूज़ करनी है। अगर अगर आप लंबे समय तक यूज़ करते हैं फोर्टीन डेज से भी ज़्यादा, कि लाइक कोई पर्सन जो है वो ट्वेंटी फाइव डेज तक यूज़ करता है तो उससे उसको साइड इफेक्ट भी हो गया और लीवर फंक्शन टेस्ट उसका एबनॉर्मल आ सकता है और दूसरे भी बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस एंड साइड इफेक्ट्स हो सकती हैं। फिर प्रेगनेंसी के अंदर वो कॉन्ट्राइंडिकेशंस के लिस्ट में कि प्रेगनेंसी के दौरान आप एंटेरोक्विनॉल को यूज़ ना करें। फिर अगर आपको आयोडीन के सेंसिटिविटी है, आयोडीन से आपको एलर्जी हो जाती है, हाइपर सेंसिटिविटी हो जाती है, तो ये मेडिकेशन को आप ना खाएं। फिर आपकी थायराइड ग्लैंड जो है वो ओवर एक्टिव है, मतलब कि आप हाइपर थायराइडिज्म के पेशेंट है तो आप ये मेडिकेशन को यूज़ ना करें। फिर आपको आयोडीन की एलर्जी है आपके बॉडी के अंदर और आपको डायरिया हुए हैं, लूज मोशन हुए हैं, दस्त हुआ है, बट उसका रीज़न है कुछ बैक्टीरियल इन्फेक्शन, तो ये खास ध्यान रखिए कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन या फिर कोई फूड पॉइजनिंग के कारण आपको डायरिया हुआ है तो उस वक्त एंटेरोक्विनॉल जो है वो आपके लिए यूज़फुल नहीं है। सिर्फ और सिर्फ जो एमेबिक इन्फेक्शंस होते हैं और उसके कारण जो आपके इंटेस्टाइन्स के अंदर इन्फेक्शन हुआ है तो ही एंटेरोक्विनॉल को यूज़ की जाती है। हमारे सेकंड चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट करें। मेडिसिन कोर्स में सीखे ऐसे ही दवाइयों के बारे में, उनके dose क्या होते हैं, साइड इफेक्ट, वार्निंग, कॉन्ट्राइंडिकेशंस एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो Android user Android app download करें, iPhone यूज़र ऐप स्टोर से, या फिर ये नंबर पे हमें व्हाट्सएप करें कोर्स को ज्वाइन करने के लिए। तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने आपको दे दी है, या फिर हमें व्हाट्सएप करें nine zero one six three one two zero two zero पे ये कोर्स को ज्वाइन करने के लिए। Good luck and all the best.